नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम Health Mantra में। Health Mantra में हम सेहत से जुड़ी हर छोटी बड़ी जानकारी आप तक पहुंचाते हैं और आज हम बात करेंगे आंखों पर, क्योंकि दिवाली का त्यौहार है। ऐसे में त्यौहार पर इस खुशी में अपने लिए लोग आतिशबाजी करते हैं, पटाखे फोड़ते हैं, फुलझड़ियाँ जलाते हैं, लेकिन अगले दिन ही ऐसी खबर भी सामने आ जाती है कि आंखों में जलन हो रही है, आंखों में दिक्कतें बढ़ गई हैं। तो ऐसी तमाम जो हमारी आंखों में दिक्कतें होती हैं दिवाली के त्यौहार पर अधिकतर देखने को मिलती हैं और इनसे बचने के लिए आज इसी विषय पर हम चर्चा करेंगे किस तरीके से अपनी सेफ दिवाली मनाएं ताकि हमारी सेहत पर भी कुछ भी बुरा असर ना पड़े। और आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जे.के. बंसल, जो कि एक आई स्पेशलिस्ट भी हैं और एक गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं। और आपको सबसे बड़ी बात बता दूं कि ये Susmita eye care and centre maternity के डायरेक्टर भी हैं। तो सबसे बड़ी बात आपको ये भी बता दूं कि इनकी जो अचीवमेंट है वो ये है कि करीब 75,000 इन्होंने मोतियाबिंद के सफल ऑपरेशंस किए हैं। तो डॉक्टर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम में।
धन्यवाद एंड नमस्कार। मेरे दर्शकों को सभी को दीपावली की शुभकामनाएं। और जैसा कि अब सभी लोग जानते हैं कि दीपावली पर पर्व में पटाखे जलाने का एक रिवाज बहुत सालों से चला आ रहा है, जो कि बहुत ही ख़राब और वो माना जाता है, बट स्टिल बच्चे मानते नहीं हैं और बड़े भी इसी में इन्वॉल्व रहते हैं।
जी,
तो मेन जो हम लोगों का कंसर्न है कि पटाखों से बचाने के लिए कैसे बचाव किया जाए पटाखों से, और अगर जला भी रहे हैं तो किस तरीके से बच्चों को उनसे बचाएं और हम स्वयं बचें, ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि पटाखों से तीन तरीके से चोट लगती है, तीन तरीके से हार्म हो सकता है आंखों को।
जी
इसमें नंबर एक है केमिकल बर्न्स, जो कि केमिकल उसके अंदर होते हैं, जैसे पटाखा फट जाता है तो बारूद या जो डस्ट पार्टिकल उसके अंदर होता है वो। नंबर 2 एलर्जी, जो उससे धुआं निकलता है उससे किसी को एलर्जी हो सकती है।
जी डॉक्टर, यही मैं आपसे पूछने वाली थी कि पटाखों के धुओं से किस तरीके से जो हमारे दर्शक हैं वो बचे रहें, आप उनके बारे में जरा बता दीजिए।
और जी, तो ये बहुत अच्छा प्रश्न है।
जी
इसमें ये सबसे ज़्यादा जो एक धुएं से एलर्जी होती है, और तीसरा हट होता है डायरेक्ट हिट।
जी
अगर पटाखा या रॉकेट कोई नुकीली चीज़ या पॉइंटेड ऑब्जेक्ट डायरेक्ट आंख पे लग जाता है तो वो हिट करने के बाद आंख में नुकसान पहुंचा सकता है। तो जो सबसे ज़्यादा नॉर्मल पॉल्यूशन वाला चीज़ होती है वो होती है कि पटाखे के धुएं से और उससे एलर्जी और उससे जो पॉल्यूशन होता है उसकी वजह से आंखों में बर्निंग यानी जलन होना, पानी आना, खुजली होना, या एक टाइप ऑफ डिस्कम्फर्ट बना रहता है कि जब आप पटाखे, और ये केवल जलाने वालों के लिए ही नहीं होता है, ये वॉच करने वालों के लिए भी, जो पटाखे फायर क्रैकर्स को वॉच करते हैं जो लोग, ये देखा गया है कि आंकड़े बताते हैं कि 65% जो बर्न्स के केसेस आते हैं और जो आई की प्रॉब्लम्स आना शुरू होती हैं दिवाली के बाद, वो 65% केवल फायर क्रैकर वॉचर्स होते हैं।
जी जी
इसमें ज़रूरी नहीं है कि आप जला रहे हो, आप दूर खड़े होकर देख भी रहे हैं, आप रोड से जा रहे हैं, किसी ने पटाखा जला दिया, किसी ने आपकी चिंगारी लग गई, तो ये एक बड़ा कॉमन प्रॉब्लम है।
जी
तो जो मेन पोल्यूशन से बचना होता है, इसमें सबसे पहले हम लोग बताते हैं कि अगर पटाखे जलाने जा रहे हैं या पटाखे जलते हुए देखने जा रहे हैं या रोड से निकल रहे हैं आप उन दिनों, तो एक सेफ्टी गॉगल्स को लगा लें, जो एक ट्रांसपेरेंट गॉगल होता है जो आंखों पर लगा लें। ये थोड़ा बड़े शेप का होता है, तो ये नॉर्मल अगर आप चश्मा लगाते भी हैं नंबर वाला, तो उसके ऊपर भी लगा सकते हैं, जिससे कि आपकी एटलीस्ट आंखों को प्रोटेक्शन मिलता रहेगा।
जी। डॉक्टर, मेरा अगला सवाल ये रहेगा कि अभी हाल ही में आई फ्लू के बहुत ही ज़्यादा केसेस सामने आए थे, बहुत ही तेज़ी से फैला भी हुआ था, लेकिन जो लोग इसका शिकार हो चुके हैं या फिर जिस तरीके से ये मरीज सामने आए हैं, तो क्या लगता है किस तरीके से वो अपना ख्याल रखें? आप इनके बारे में बता दीजिए कि वो लोग इस जो हमारे दिवाली पे हैं और उनको अपने पटाखों से, धुओं से बचे रहें, तो किस तरीके से वो अपना ख्याल रखें?
जी, आई फ्लू जो फैला हुआ था उसमें प्रॉब्लम ये हो रही है कि आई फ्लू के केसेस अभी तक पूरी तरह रिकवर नहीं किए हैं।
जी
आई फ्लू में मेजॉरिटी ऑफ पेशेंट्स ने बाहर से OTC drugs जो कहलाती हैं, ओवर the counter जो मिल जाती हैं, आप किसी भी केमिस्ट पे गए और एक ड्रॉप खरीद ली, जिसमें सबसे हार्मफुल केमिकल स्टीरॉइड्स होते हैं।
जी
तो स्टीरॉयड ड्रॉप जिसने डाल ली वो टेम्प्रेरी आराम तो मिल गया उनको, मगर वो पूरी तरह उबर नहीं पाए। और ये इनकी आंखों में जब भी कोई एलर्जन यानी कि जैसे कहीं धूल गर्दा धुएं में निकल गए, तो ये आंखों को नुकसान करता है। तो ये मेजॉरिटी ऑफ केसेस में देखा गया कि इस टाइप के जो पेशेंट्स हैं इनमें दोबारा या पटाखों से या किसी चीज़ के धुएं से बहुत जल्दी एलर्जी पकड़ लेती है। तो ये इनको ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर इनको आई फ्लू हुआ था प्रॉपर और किसी डॉक्टर की सलाह के बिना इन्होंने अपना इलाज स्वयं किया है, तो ये लोग खास करके अपनी आंखों का ध्यान रखें।
जी जी। डॉक्टर, मेरा अगला सवाल ये रहेगा कि कभी-कभी ये भी खबर सामने आती है कि पटाखों की वजह से आई डैमेज हो जाता है हमेशा हमेशा के लिए, इससे बचने के लिए क्या कुछ करना चाहिए?
पटाखों से आई डैमेज बहुत ही एक कॉमन प्रॉब्लम है और ख़ास करके बच्चों में ये देखा गया है कि जितनी भी इंजरीज़ के केसेस आते हैं दिवाली के आसपास या दिवाली के बाद, इसमें 33% केसेस यानी कि 1/3 केसेस लेस देन 15 ईयर्स, 15 साल से छोटे बच्चे होते हैं।
जी
उसमें भी 15% के आसपास 5 साल से छोटे बच्चे होते हैं। तो अब हम लोग क्या करते हैं, कॉमनली जो एक कॉमन मिथ है और एक कॉमन मिसकंसेप्शन है पेरेंट्स में भी और बाकी पब्लिक में, कि बच्चों को फुलझड़ी पकड़ा दें, जो फायर स्पार्कलर्स होते हैं उनको पकड़ा दें तो बच्चे फुलझड़ी से खुश रहेंगे और बड़े लोग पटाखे या बॉम्ब्स और या अनार या रॉकेट जलाएंगे।
जी।
तो फुलझड़ी के लिए मैं एक बात बता दूं कि फुलझड़ी की जो हीट होती है वो 20 to 30% ज़्यादा होती है as compare to boiling water. तो कभी भी हम लोग अगर किचन में पानी उबल रहा है तो हम बच्चों को तो ले नहीं जाते हैं, छोटे बच्चों को ख़ास करके।
जी। बिल्कुल।
तो पेरेंट्स को ये समझना पड़ेगा कि उसकी हीट उससे भी ज़्यादा होती है और हम लोग पकड़ा देते हैं फुलझड़ी हाथ में बच्चों के और बच्चे नचाते हैं या उसको एक दूसरे की आंख की तरफ दिखाते हैं, डराते हैं, तो वो सबसे ज़्यादा उसमें चिंगारी लगने का डर होता है। और उससे भी ज़्यादा अगर वो नुकीला पॉइंटेड ऑब्जेक्ट वो आँख में लग गया या रॉकेट उड़ के किसी का लग गया या कोई भी सडन बर्स्ट कर गया, तो वो जो इंजरी होती है, जो कॉर्निया वाला पार्ट होता है हमारा, ट्रांसपेरेंट लेयर होती है काली वाली पुतली के बाहर, वो सबसे सेंसिटिव होती है और अगर उसमें डैमेज हो गया तो रोशनी हमेशा के लिए जा सकती है।
जी। जी जी। जी। डॉक्टर, अब ये जानना चाहिए, जैसा कि आपने बताया कि अगर पटाखों की चिंगारी हमारी आंखों में चली जाती है, जलन हो रही है, तो ऐसे लोग ऐसे सिचुएशन में क्या कुछ उपाय करें? क्योंकि ऐसे लोग अब फिर घरेलू उपाय बताने लगते हैं, कहीं ना कहीं उससे दिक्कतें ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो आप क्या बताएंगे कि किस तरीके से उपाय करना चाहिए और इससे बचे रहें ताकि?
देखिए, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है कि पटाखों से बचने के लिए या चिंगारी चली जाए या धुआं लग जाए या कोई ऐसा पार्टिकल उड़ के चला जाए, तो सबसे पहले हम लोगों को पटाखे जलाने के पहले, जैसा कि गवर्नमेंट भी ये एक नॉर्म्स निकालती है कि पानी की बकेट रखें सामने, जिसमें कि जलते हुए पटाखे उसमें डालें, या कोई भी ऐसा मिसहैपनिंग हो जाए तो वाटर का इंतज़ाम वहाँ तुरंत रहना चाहिए। बट अगर आँख में पटाखा जाए या चिंगारी चली जाए तो सबसे पहले इसको रगड़ना नहीं है और प्रेस नहीं करना है, है ना।
जी।
जैसे बहुत कॉमन मिथ होती है कि लोग सबसे रब करने लगते हैं कि रब करके उसको निकाल देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसको पानी से धोना ज़रूर है। सिंपल टैप वाटर अवेलेबल है, आपका फ़िल्टर का पानी अवेलेबल है, बिसलरी की बॉटल या किसी भी नॉर्मल वाटर अवेलेबल है बॉटल, तो 10 से 15 से 20 मिनट तक इसको बराबर आप धोते रहिए। अगर वो चला जाएगा कोई भी पार्टिकल, उसको रब नहीं करना है। रब करने से जो सेंसिटिव पार्ट होता है रोशनी वाला, वो स्क्रैच आ जाएगा उस पर और उस पर लाइट हमेशा के लिए कम हो सकती है आपकी।
जी।
तो वॉश करने के बाद अगर ये निकल जाता है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं आपको लग रहा है कि स्टिल परेशानी है तो सिंपल एंटीबायोटिक आई ड्रॉप्स कोई भी मार्केट से लीजिए, जब तक कि आप अपने नेत्र रोग विशेषज्ञ को नहीं सलाह ले सकते हैं अगले दिन, और तब तक एंटीबायोटिक आई ड्रॉप और लुब्रिकेंट आई ड्रॉप ये दोनों डाल सकते हैं। बट इमीडिएटली या एज सुन एज पॉसिबल आपको जितनी जल्दी हो सके अपने ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट को या आई सर्जन को दिखाना चाहिए।
डॉक्टर, अब अगला ये सवाल मैं आपसे पूछूंगी कि जिस तरीके से आपने बताया कि चिंगारी जब चली जाती है क्या कुछ उसके उपाय करने चाहिए। बच्चे बड़े दीपावली में देखते होंगे कि आप बड़े उत्साहित रहते हैं पटाखों को फोड़ने के लिए, किस तरीके से बच्चों का ख्याल रखा जाए, किस तरीके से उन्हें प्रोटेक्ट किया जाए कि वो इन हादसों का शिकार ना हो?
जी बहुत बढ़िया। बट ये कि बच्चे हमेशा बच्चों को अकेला ना छोड़ें, बच्चे हमेशा सुपरवाइज्ड रहें पेरेंट्स के साथ।
जी।
प्लस बच्चों के हाथ में पटाखे ना दें, बच्चों को केवल वॉच करने दें और वही प्रोटेक्टिव गॉगल सब लोग लगाएं जितने लोग भी वहाँ पर हैं, क्योंकि जो वॉच कर रहा है उसकी आंखें भी पड़ सकता है, बच्चा हो चाहे कोई बड़ा हो।
हम्म। हम्म। जी।
प्लस एक एक करके पटाखे जलाएं। कई बार हम लोग देखते हैं कि एक पूरा पैकेट वो मिर्ची बॉम्ब्स आते हैं या अनार एक साथ रख दिए लाइन से और एक एक करके जलाते चले जा रहे हैं।
जी।
तो क्या होता है, जैसे ही हम नेक्स्ट पे पहुंचते हैं हमारा प्रीवियस पटाखे की तरफ से ध्यान हट जाता है, कभी वो जला कभी नहीं जला।
जी।
तो इस तरीके से बच्चे फिर उसमें झुक करके जलाते हैं और उसको देखने की कोशिश करते हैं कि नहीं जला।
बिल्कुल।
तो इसलिए बिल्कुल ये दूर रखें इनको और एक एक करके पटाखे जलाएं। बच्चों के हाथ में फुलझड़ी तक भी ना दें कोई भी चीज़, और रॉकेट या कोई भी, और हमेशा ओपन स्पेस में जलाना चाहिए। कभी भी रूम्स में या छोटे कमरे में या
जी, बिल्कुल।
कन्फाइंड एरिया में नहीं जलाना चाहिए।
जी, बिल्कुल। डॉक्टर, आपने ज़िक्र किया कि प्रोटेक्टिव गॉगल्स जो होते हैं, तो हमारे दर्शकों को बताएं कि ये कितना सेफ है और कितना इसका यूज़ करने से हमें फ़ायदा मिल सकता है।
प्रोटेक्टिव गॉगल्स बहुत ही यूज़फुल चीज़ है।
जी।
ये कोरोना और कोविड के टाइम के बाद से प्रोटेक्टिव शील्ड्स भी आ गई हैं, जो कि गॉगल के तरीके हम लोग पहन सकते हैं, वो पूरे फेस को भी कवर करती हैं।
जी।
बट अगर नहीं तो गॉगल्स तो ईज़िली हर जगह अवेलेबल हैं, बहुत ही चीप होते हैं, तो ये आप लगा सकते हैं और इसमें पूरी आपकी आंख कवर हो जाएगी और फेस का भी काफ़ी पार्ट कवर हो जाएगा। सबसे ज़्यादा इंजरी केवल 3 जगह होती है, फेस पे, आइज़ पे और हाथ पे।
बिल्कुल।
तो जब पटाखा फटता है तो हाथ पे और चेहरे पे ही आदमी झुक के देखता है कि जला या नहीं जला। तो ये भी बहुत ध्यान रखना है कि जो रिकमेंडेड ब्रांड्स हैं, जहाँ से गवर्नमेंट बताती है कि इस तरीके की चीज़ें लीजिए, वहीं लीजिए, अदरवाइज़ पटाखों से दूर रहिए तो ज़्यादा अच्छा है।
डॉक्टर, अब मैं ये जानना चाहूँगी, जिस तरीके से आपने पहले भी बताया कि लोग, कहा जाता है पटाखों को एक खुले वातावरण में जलाना चाहिए, लेकिन अभी देखा जाता है लोग छोटे-छोटे स्पेस में जला लेते हैं, इससे क्या नुकसान होते हैं और कितना नुकसान होता है और हमारी बॉडी पर इसका क्या असर देखने को मिलता है?
जी, बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने।
जी।
ये चूँकि जब अब फ्लैट का कॉन्सेप्ट आ गया है, मल्टी स्टोरीज बिल्डिंग का कॉन्सेप्ट आ गया है, तो हर के पास अपनी छत नहीं है और ये एक रहता है कि बच्चे हैं तो पटाखे जलाना है, तो लोग छोटी छोटी बालकनी में चले जाते हैं या रूम्स को ही एक थोड़ा सा क्लीन करके उन्होंने एरिया बना दिया।
जी, बिल्कुल वही। बिल्कुल। जलाना है।
तो ये बिल्कुल ही ना करें। ये एक बहुत ही नुकसानदायक है। और क्योंकि जब भी हम पटाखा जलाएंगे कुछ ना कुछ तो उसका पोल्यूशन होगा, उसका धुआं निकलेगा और जब उसको निकलने की जगह नहीं होगी, एग्जॉस्ट नहीं होगा, तो वो उसी एरिया में रहेगा।
बिल्कुल।
तो जो नुकसान नॉर्मल पटाखे से हो सकता है ओपन स्पेस में करने से, उससे ज़्यादा नुकसान हमको कन्फाइंड एरिया में या छोटे रूम में पटाखा अगर जला रहे हैं, क्योंकि वो बहुत लॉन्ग लास्टिंग उसका धुआं रहेगा जिसको कि हम वो नहीं कर पाएंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बर्निंग सेंसेशन और पानी आना और जलन होना ये बहुत लॉन्ग टर्म तक रहता है। तो ये तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और ओपन स्पेस में रखना चाहिए। कपड़े हमेशा टाइट रहें और रेशम के कपड़े या उस टाइप की चीज़ें जो कि जल्दी आग पकड़ती हैं वो नहीं लेना चाहिए और ढीले कपड़े नहीं होने चाहिए। ये तो कॉमन चीज़ें हैं जो कि हमको ध्यान रखनी है।
जी।
और जितने भी पटाखे हैं ध्यान ये रखना है कि पटाखों का जहाँ पर हम जला रहे हैं और जो हमारा पूरा एक स्टॉक है वो उससे दूर रहना चाहिए, नहीं तो पटाखे वहीं से जल्दी जल्दी उठा के लोग जलाते हैं, खास करके बच्चे।
जी। बिल्कुल।
और बच्चों को बिल्कुल ध्यान रखें, सुपरवाइज़ करें और जो लेंसेज लगाती हैं लेडीज़ उनको भी अवॉइड।
बिल्कुल, यही डॉक्टर मैं आपसे पूछने वाली थी कि कॉन्टैक्ट लेंसेज का बहुत ही ज़्यादा चलन चला और खासकर लड़कियां लगा रही हैं आजकल, तो इसका क्या कुछ प्रभाव देखने को मिल सकता है अगर दीपावली के पर्व पर?
जी, कॉन्टैक्ट लेंसेज यूजुअली जो होता है वो फीमेल्स ज़्यादा यूज़ करती हैं, बट अब तो कॉमनली मेल्स भी उतना ही यूज़ करते हैं।
जी।
बट जो ओकेजनल यूज़र्स हैं, स्पेशली जो लोग कभी कभी लगाते हैं, तो वो फेस्टिवल के टाइम ज़रूर लगाते हैं, मैरिजेस में और फेस्टिवल के टाइम ज़रूर लगाती हैं लेडीज़।
बिल्कुल। हम्म।
तो हम ये कहेंगे कि उनके लेंसेज एक तो रखे हुए होते हैं पुराने, तो वो नुकसान कर सकते हैं इटसेल्फ। और अगर वो फायर क्रैकर वाली जगह पर जा रही हैं तो वो बिल्कुल भी लेंसेज को ना लगाएं, लेंसेज हटाकर चश्मा लगाएं। और अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम है कि वो नहीं हटा सकती तो लेंसेज के ऊपर वही सिंपल प्रोटेक्टिव गॉगल्स लगा कर ही जाएं, क्योंकि लेंसेज के बीच में अगर या लेंस के ऊपर अगर कोई पार्टिकल या चिंगारी चली गई तो उसको ज़्यादा वो नुकसान कर सकती है एज़ कम्पेयर टू नॉर्मल, क्योंकि वॉश भी नहीं कर पाएंगे इतनी ईजिली उसको, और वो बहुत देर तक उसमें लेंस के बीच में अगर चिंगारी या पार्टिकल फंस गया तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान कर सकता है।
जी। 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 डॉक्टर, देखा होगा कि आपने एयर पॉल्यूशन इस वक्त बहुत ही ज़्यादा बढ़ा हुआ है, ऐसे में पटाखे जलेंगे और भी ज़्यादा एयर पॉल्यूशन बढ़ेगा। किस तरीके से लोग अपना ख्याल रखें कि इस एयर पॉल्यूशन से बच सकें, क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
देखिए, एयर पोल्यूशन से तो ये देखा गया है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स जो आपका है AQI, वो तो काफ़ी टाइम से बढ़ा हुआ चल रहा है काफ़ी शहरों में।
जी। जी।
बट जब पटाखे का ये सीज़न दिवाली का आता है तो डेफिनेटली ये और बढ़ जाता है, Because काफ़ी दशहरे से लेके और दिवाली तक जो पटाखे जलाए जाते हैं तो ये और बढ़ जाता है।
बिल्कुल।
तो इससे बचने के लिए अगर आप बाहर निकल रहे हैं, क्योंकि ये दो जगह नुकसान करता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम पे, मतलब सांस वाले मरीज़ों को, और स्किन पे एलर्जी कर सकता है, और सबसे कॉमनली आँख पे करता है, क्योंकि आँख खोल के ही हमको सारा काम करना है जब भी बाहर निकलते हैं।
जी। आँख पे करता है। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जो लोग चश्मा लगाते हैं वो लेंसेज चश्मा लगाएं, लेंसेज ना लगाएं। बाहर निकलें स्कूटर पे, अगर टू व्हीलर पे चल रहे हैं तो वो हेलमेट लगा के उसका वाइज़र लगाए रहें, जिससे कि ग्लासेस के ऊपर भी एक प्रोटेक्शन रहे। प्लस जितना कम से कम इसको एक्सपोज़र उनका रहे उतना अच्छा है। और वही लुब्रिकेंट आई ड्रॉप आती हैं।
जी।
लुब्रिकेंट आई ड्रॉप वैसे तो मार्केट में मिल जाती हैं ओवर the counter, but हम ये कहेंगे कि ये लुब्रिकेंट आई ड्रॉप कई तरीके की होती हैं और किसी नेत्र रोग विशेषज्ञ या डॉक्टर से सलाह लेकर ही डालें, क्योंकि हर एज ग्रुप के लिए हर डिपेंड करता है कि आपका किस टाइप का वर्क एनवायरनमेंट है, कितना एक्सपोजर टू सन है, कितना एक्सपोजर टू एनवायरनमेंट है, उसके हिसाब से डिफरेंट टाइप्स की ड्रॉप्स आती हैं। तो अपने आप कोई भी दवा लेकर मत डालें, किसी की सलाह लेकर लुब्रिकेंट आई ड्रॉप फ्रीक्वेंटली डालते रहें।
जी। ये जानना चाहेंगे डॉक्टर कि बुजुर्ग किस तरीके से अपना ख्याल रखें, क्योंकि बुजुर्गों में बहुत ज़्यादा आइज प्रॉब्लम देखी जाती है, तो वो किस तरीके से अपना ख्याल रखें?
देखिए, अगर दिवाली के टाइम की बात करें केवल, तो इस समय तो ये हम लोग कहेंगे कि बुज़ुर्ग बाहर ज़्यादा ना निकलें, Because कि जैसे ये बॉम्ब और ये सब पटाखे जलाए जाते हैं तो जो पेट्स होते हैं वो भी भागते हैं, जो आपके या स्ट्रीट डॉग्स होते हैं, या स्ट्रीट पे कोई अगर गाय भैंस है तो वो भी भागेंगी इधर उधर पटाखे के शोर से, तो वो उनको नुकसान पहुंचा सकती है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
Because general public या लड़का या यंग एज का कोई आदमी जितनी ईजिली भाग कर अपने को प्रोटेक्ट कर सकता है, ओल्ड एज वाले नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
और इसी तरह के एक्सीडेंट्स होते हैं जो टू व्हीलर पे आप किसी ओल्ड एज वाले को लेके जा रहे हैं और सडनली लोग रोड पर खड़े होकर पटाखे जलाते हैं, तो उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, आपने तो ब्लास्ट कर दिया बॉम्ब या कोई आपने फायर एक लड़ी लगा दी, और वो जो स्कूटर चला रहा है उसका माइंड डाइवर्ट हो जाता है, फोर व्हीलर ड्राइव कर रहा है उसका माइंड डाइवर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से उसको उसके साथ जो बैठा हुआ है वो भी गिर सकता है, और अगर बुज़ुर्ग है तो वो और ज़्यादा प्रॉब्लम कर सकते हैं।
जी।
तो उनको बाहर लेके ना निकले और सेफ्टी से जलाएं पटाखे।
जी। जी। जाते जाते डॉक्टर मैं आपसे आखिरी सवाल ये पूछूंगी कि किस तरीके से बच्चों का आई चेकअप जो है रूटीन रखना चाहिए, और क्या कुछ आप prime tv के माध्यम से हमारे दर्शकों को क्या कुछ संदेश देना चाहते हैं और क्या कुछ कहना चाहते हैं कि इस दीपावली के पर्व पर वो किस तरीके से अपना ख्याल रखें जो इन हादसों का शिकार ना हो?
जी, बच्चों के लिए सबसे बड़ी बात कि पेरेंट्स को ये संदेश देना चाहूँगा कि बच्चों की आँखों को चेक करवाने में कतई आप लापरवाही ना करें, because अब धीरे धीरे कोविड के बाद से ये कॉन्सेप्ट जो स्क्रीन टाइम बढ़ गया है सबका और डिजिटलाइजेशन जो हो गया है इन चीज़ों का, तो वो बच्चों की आंखों को कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा रहा है।
जी। बिल्कुल।
तो पेरेंट्स सबसे ज़्यादा अवॉइड करते हैं कि अरे नहीं, मैं डाइट से ठीक कर लूँगा, मैं इसके मोबाइल और स्क्रीन टाइम हटवा दूँगा, डॉक्टर साहब चश्मा ना लगाइए। तो ये मैं कहना चाहूँगा कि चश्मे का कोई विकल्प नहीं है अभी तक। हम लोग टीवी देखते हैं, बड़े बड़े कंट्रीज़ जापान, अमेरिका, या कहीं पर भी छोटे छोटे बच्चे चश्मा लगाए हुए दिखते हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जब वो लोग अभी चश्मे का विकल्प नहीं ढूंढ पाए बच्चों में, तो आप लोग अपने को ज़बरदस्ती ये ना सोचिए कि गाजर खिलाकर या किसी तरह की पर्टिकुलर डाइट से हम बच्चों की आंखों का चश्मा हटवा देंगे। और एक और मिसकंसेप्ट है या मिथ है जो कि बच्चों में तिरछापन कभी कभी होता है, तो वो पेरेंट्स कहते हैं नहीं नहीं ये तो नॉर्मल चीज़ है, छोटे बच्चों में होता है और बड़ा होते होते ये नॉर्मली हट जाएगा।
बिल्कुल। जी।
तो बच्चों की आंखों को चेक करवाने में कतई लापरवाही ना करें। और जैसे कि बच्चे पहला चेकअप हम लोग कहते हैं कि 6 महीने के अंदर एक बार बच्चे का चेकअप हो जाना चाहिए, जन्म से 6 महीने के अंदर या 6 महीने के आसपास। दूसरा चेकअप 2.5 से 3 साल की एज में, और उसके बाद 5 से 6 साल के बाद रेगुलरली आई चेकअप होना चाहिए ईयरली।
जी। prime tv के माध्यम से क्या कुछ कहना चाहते हैं आप?
prime TV के माध्यम से मैं यही कहना चाहूँगा कि prime TV जो ये जो अपना चैनल है ये हेल्थ के लिए बहुत ही जागरूक कर रहा है सबको, और इस चैनल को सभी लोग देखते हैं। और जो हमारा चैनल है ये इसके रेगुलर मैं हेल्थ वाले एपिसोड्स सबको रिकमेंड करता हूँ कि अपने लोग ये लोग देखते रहें।
जी।
अपार्ट फ्रॉम और जो भी इनकी चीज़ मतलब जो इनके चैनल पे प्रोग्राम्स हैं, बट हेल्थ प्रोग्राम इनका बहुत ही अच्छा चैनल है जिसको कि बिल्कुल अच्छा वो है, जिसमें कि इनको सब लोग देखें और इसके बाद जो डॉक्टर्स और जो एडवाइस करते हैं उसको फॉलो करें। तो prime tv का बहुत बहुत धन्यवाद जिसके लिए, और दीपावली की शुभकामनाएं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर हमसे जुड़ने के लिए। तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर जे.के. बंसल, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से दीपावली के पर्व पर हम अपने आंखों का ख्याल रख सकते हैं और कई हादसों से बच सकते हैं। दोबारा फिर मैं मिलूंगी आपके साथ, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए prime tv.
धन्यवाद।